नमस्कार जैशी किश्रा मित्रो स्वागत है एक बर फ्रिस है आपका नुत्य जोतिश्वाणी में और मैं हूँ आपके साथ मिनाक्षी चत्रुवेदी तो चलिए शुरू करते हैं आज का पंजाम आज तिनाख 12 अगस्त 2023 दिन शनिवार है तिथी रहेगी शावर अधिक मास की एकादशी तिथी प्राता 6 बच कर 32 मिनट तक उसके बाद 12 तिथी लग जाएगी नक्षत्र रहेगा आत्रा नक्षत्र और राहुकाल का समय रहेगा सुभा 9 बजे से 10.5 बजे तक जिसमें की कोई भी शुक्त काम नहीं करना चाहिए आज है परम एकादशी व्रत साथ याज शनी पूजा और हन्मान ची की पूजा और पीपल की पूजा करने का भी आज योग है तो चलिए अब बात करते हैं आज की राशीपल की मेश राशी आज कुछ काम पूरे होने की वेज़े से आपके मन में शान्ती और प्रसंता रहेगी लेकिन कुछ कारे अभी भी आपके अधूरे हैं जिसकी वेज़े से आप तनाव लेकर रहेंगे मान्सिक अशान्ती के चलते आपको स्वास्ते पर ध्यान रखना मुश्किल हो जाएगा लेकिन स्वास्ते के प्रती दापरवाही ना बरते हैं किसी मेत्र की वेज़े से आपको रोजगार के नई अफसर प्राप्त होंगे आज आप किसी विवाद से बचे रहें और शान्ती बनाए रखें साथी सैयम से काम लें जदबाजी करने से काम विगड़ सकता है धन का आप अच्छा यूज़ कर पाएंगे लेकिन खर्चा भी बहुत होगा तो धन के प्रती थोड़ा सा सचेत रहें आर्थिक स्तिती से आपकी स्तिती मजबूत रहेगी बाकी आपका दिन मिलाजुला रहेगा आज आपको हनुमान ची की पूजा करनी चाहिए साथी सुन्दर कान का पाठ भी करना चाहिए जिससे की आपका दिन और भी बहतर निकले आपका लखी नमबर तीन है और लखी कलर आपका लाज है वरिशब राशी आज का दिन आपका भावदोर से भरा रहेगा ठकान आपको बनी रहेगे आज आपको किसी यातरा का योग भी बन रहा है लेकिन यातरा में साफधानी बरते वाणिक आपकी मधूर रहेगी लेकिन धेले शीता की कमी रहेगी तो किप्या आप शान्ती बनाई रखे साथ ही संयम से काम ले ज़्यादा भावदोर करने से आपको मानसिक और शारीरिक तनाव और ठकान रह सकती है स्वास्ते आपका ठीक रहेगा परिवार से और परिवार में वाद विवाद से आज आप बचे रहें विवाद पे जादा ध्यान ना दें तो आपके लिए बहतर रहेगा आज आप हनुमान जी को भोग लगाएं और साथ ही हनुमान जी का नाम याद करकर घर से निकलेंगे तो दिन आपका और भी भेतर निकलेगा आपका लखी नमबर पाँच है और लखी कलर आपका सफेध है मिथुन राशी आज प्रेम में आपको सफलता मिलेगी रुके ही वे कारे आपके बनेगे और साथ ही आर्थिक तंगी भी दूर होने की पूरी-पूरी संभावना है वेपार में आज आपको आर्थिक लाब होने से आपका मन प्रसंद रहेगा साथ ही परिवार और जीवन साथी से पूरा-पूरा सहयोग मिलेगा जिससे की आपका मन प्रसंद रहेगा और मानसिक शांती रहेगी स्वास्ते आपका ठीक रहेगा गान बजाने और संगीत में आपकी रूची बढ़ेगी आप परिवार के साथ किसी धार्मिक यातरा पर भी जा सकते हैं आपको आपकी माता से सहयोग मिलेगा आज आपको पीपल के पेड में दिया जलाने से साथ ही पीपल के पेड में जल जेद देने से आपका दिन और भी भेतर निकलेगा आपका लखी नमबर छे है और लखी कलर आपका ग्रे है करकराशी आज आपको व्यपार में फायदा होगा आई के नई साधन आपको मिलेंगे और व्यपार में नई अफसर प्राप्थ होंगे सोच समझकर ये हुए फैसले आज आपको फायदा देंगे स्वास्ते की बात करें तो आपका स्वास्ते आजुत्तम रहेगा वहन चलाते समय बस नापरवाही ना बढ़तें किपया साफधानी से वहन चलाएं बाकी आपका स्वास्ते छीक रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने की संभावना है जिससे आपका मन प्रसंद रहेगा और साथ ही आज आपको आई के नए आयाम और मिलेंगे आज आप किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं थोड़ा सा अपने वानी पर सयम रखें और प्रोद से बचे रहें आज आपको पीपल के पेड में स्वर्सों के तेल कर दिया जलाएंगे तो आपका दिन और भी भेतर निकलेगा आपका लखी नमबर चार है और लखी कलर आपका सफेध है सिंख राशी आज अतितियों का आवा गमन बना रहेगा शुख समाचार के प्राप्ती होगी तो उससे आपका मन प्रसंद रहेगा नौकरी में परिवर्तन के साथ तरक्की के भी योग बन रहे हैं व्यपार में आपको आर्थिक धनलाब होने की संभावना है खर्चों के अध्यदिक होने से आप थोड़े चिंतित रहेंगे लेकिन आपको आत्म सम्मान और आत्म विश्वास से भरपूर रहेंगे आज आपको कहीं यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो की आपके लिए फरदाई रहेगी आज आपको आदित्य हिदे स्टुर्क का पार्ट करना चाहिए साथी सूरे को अर्ग भी देना चाहिए जिससे की आपका दिन और भी भेतर निकले आपका लखी नमबर नौ है और लखी कदर आपका केसरिया है कन्याराशी आज आपको परिश्रम ज्यादा करना पड़ सकता है लेकिन कारियों के सुखत परिनाम भी आज आप अनुग करेंगे साथ ही कुछ कर रहे आपके सफर नहीं होंगे उसकी वेरे से आपका मन अशांत रहेगा मन में थोड़ा असंतोश बना रहेगा आप स्वास्ते की बात करें तो आप अपने पताजी के स्वास्ते का ख़र ध्यान दें साथ ही अपने स्वास्ते की प्रतिभी लापरवाही ना बढ़ते हैं जमानत या फिर किसी विवाद में आज आप ना पढ़ें तो बहतर है और कचेरी के किसी कारे में कारे से दूरी बनाए रखेंगे तो अच्छा रहेगा परिवार के साथ आज आपका उत्तम दिन निकलेग जिससे कि आपका दिन और भी भेतर निकलेए आपका लखी नमबर 6 है और लखी कदर आपका हरा और 3 है तुलाराशी व्यवसाई के शेत्र में आज का दिन आपके लिए उत्तम है नौकरी में आपको मान सम्मान मिलेगा साथ ही राज किये और समाजिक कारे में आज आप इंटरस देखाएंगे आज आपका मन प्रसंद रहेगा आर्थिक इस्तिती से भी आज आपको ज़्यादा जूजना नहीं पड़ेगा दीरे दीरे आमदनी आपकी बढ़ती जाएगी आज आपको कहीं यात्रा पर भी जा सकते हैं जो आपके लिए मनोरंजक रहेगी स्वास्ते की बात करें तो स्वास्ते आपका ठीक रहेगा आज आपको शनी मंदिर जाड़कर शनी देव क्या अशिरवाद देना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी बेतर निकले आपका रखी नमबर चार है और रखी कलर आपका पीला है प्रिष्चिक राशी आज फ्रसाय में आपको उन्नती होने की पुरी-पुरी संभावना है कारशेत्र में आज आप अधिकारियों के साथ समय बताएंगे और अधिकारी लोग आपकी काम की पिशिंसा करेंगी आज आप थोड़ा चिर्चड़ा रह सकते हैं क्योंकि आपको नौकली के प्रती थोड़ा संशय रहेगा जीवन साथी की बातों में आकर परिवार में मन मुटाव हो सकता है लेकिन परिवार से आज आपका मिल जोर भी बढ़ेगा आज आपको वादविवात से दूर रहना चाहिए और आथिक इस्तिती आपको मजबूत बनाए रखनी चाहिए आपको धनलाब होने की पूरी-पूरी संभावना है आपको अपने में गेट पर स्वास्तिक का निशान बनाएंगे तो घर में सकरात्मक्ता आएगी और नेगितिवीटी बहर निकलेगी आज आपको हनुमान जी पर चोड़ा भी चोड़ा भी चड़वाना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी भेतर निकलेगी आपका लखी नमबर साथ है और लखी कदर आपका राल है धनुराशी नई योजनाय बनाएंगे कारेप्रणारी में सुधार होगा साथ ही आज आप आशा और निराशा के भावों से बीच में चूझते रहेगे आज आपके रुके हुए कामों में गती आएगी साथ ही आज आपको अपने स्वास्ते के साथ साथ अपने माता और पिता के स्वास्ते का विशेश ध्यान रखना चाहिए आमदनी आपकी कम होगी लेकिन खर्चे आपके बढ़ेंगे तो किर्पिया उस पर ध्यान दे और आमदनी बढ़ाने के सोचें अपने वानी पर सहीम रखें क्रोध को अपने पास लिना पटगने दे वानी पे आपका सहीम रहेगा तो आप आती होई परिशानियों का सामना भी कर लेंगे आज आपको विश्ण सस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए साथ ही विश्ण भगवान ची की पूजा भी करनी चाहिए जिससे की आपका दिन और भी बेतर निकले आपका लखी नमबर 9 है और लखी कदर आपका पीला है मकर राशे आज आप अपनी भावनाओं को वश में रखें नकरात्मक तासे दूर रहें आपको अपनी माता के स्वास्ते का विशेश धान रखना चाहिए आज आप धार्मिक विचारों में भी रहेंगे साथी कोई धार्मिक यातरा भी कर सकते है आपको आज स्वास्ते का विशेश धान रखना चाहिए अपने सेहत के प्रती आपला परवाही ना बढ़ते आज आपको हन्मान जी की पूजा करनी चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी बेतर निकले आपका लखी नमबर पाँच है और लखी कलर आपका लाल है कुमराशी आप आज किसी सामाजिक संपर्कों से फाइदा उठाने में सफ़र्भ है सकते हैं आपको धनलाब होगा आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी जिससे कि आपको मानसिक तनाव में भी राहत मिलेगी आपको किसी चोच चपेट में आने से बचना चाहिए साथ ही किसी वाद विवाद से भी बचना चाहिए फिर कोई रेंदें करते समय आप थोड़ी साफधानी पढ़ते हैं आप किसी धार्मिक आयोजन या धार्मिक यात्रापर जा सकते हैं जो आपके लिए पलधाई रहे ही आपको आज शनी पूजा भी करनी चाहिए शनी मंदिल में जाकर आशिवार लेंगे तो आपका दिन और भी बहतर निकलेगा आपका लखी नमबर आख है और लखी कलर आपका नीला है मीन राशी आज आपके उन्नती के मार्ट प्रशेस होंगे परिवार के साथ आप किसी धार्मिक यात्रापर भी जा सकते हैं वेपार और वेवसाय में आज आपको राब होगा और स्वास्तिय आपका ना ज्यादा अच्छा रहेगा ना बुरा रहेगा मध्यम की और समान रहेगा आज आपको भूमी वा भवन के बारे में आप खरीमे यूजना बना सकते हैं परिवार में आनंद का मोहौल बना रहेगा आपको आज गुरु मंत्र का जाब करना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी बहतर निकले आपका लखी नमबर 6 है और लखी कदर आपका पीदा है तो ये थे आज के राशी फल तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ तब तक के लिए बने रहे जस्बा 24 के साथ मैं मिनाक्षी चत्रुवेदी आपको कल्प्री मिरूंगे तब तक के लिए जै हिंज, जै भारत, वंदे मातरम सर्वेशाम स्वस्तिर भवतु, नमस्कार, आपका दिन शुब्भो